नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ, अगर आपके पास moto e40 है या कोई और मॉडल है मोटोरोला का, तो यहाँ पे आप data saver on कैसे कर सकते हैं अपने इंटरनेट को सेव करने के लिए। तो डेटा सेव करना है तो यहाँ पे आपको दो तरीके होते हैं। एक तो ये होता है कि आप यहाँ पे बेफालतू के एप्लीकेशन को रिमूव कर दीजिए, बैकग्राउंड डेटा पे रिस्ट्रिक्शन लगा दीजिए, और यहाँ पे बैकग्राउंड पे जो ऐप ऑटो स्टार्ट हो जाते हैं उसको आप बंद कर लीजिए, और यहाँ पे डेटा लिमिट सेट कर सकते हैं। और यहाँ पे लास्ट ऑप्शन क्या होता है कि आप सेटिंग पे जाएंगे और यहाँ पे आपको नेटवर्क एंड इंटरनेट का ऑप्शन देखने को मिलेगा, आप इस पर क्लिक कर लेंगे। एडवांस पे क्लिक कर लेंगे तो यहाँ पे आपको डेटा सेवर का ऑप्शन देखने को मिलता है, आप इस पर क्लिक कर लेंगे, इसे ऑन कर देंगे यहाँ से। और यहाँ पे अनरिस्ट्रिक्टेड डेटा आप चेक कर लेंगे कि यहाँ पे अनलिमिटेड डेटा कौन यूज़ करता है। एक तो मोटोरोला नोटिफिकेशन आप इसको ऑफ़ कर सकते हैं, और यहाँ पे गूगल प्ले सर्विस आप यहाँ पे ऑफ़ कर सकते हैं, बाकी इसको आप यहाँ पे ऑन रहने देंगे, ये आपके सिस्टम का होता है, ठीक है। तो इसको तो डेटा चाहिए, बाकी यहाँ पे आपके ऑफ रहने चाहिए। तो इस टाइप से आप यहाँ पे डेटा सेव कर सकते हैं। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।